नमस्कार दोस्तों, technical ritik boss चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, एक पीएमजेडीवाई यानी आयुष्मान भारत कार्ड को लेकर बहुत बड़ा अपडेट आया है दोस्तों, जो आपको आज जानना बहुत जरूरी है। आप इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों किस राज्य में कितना सीएससी जो सीएससी आईडी है वो कितना एक्टिवेट हुआ है और आपका अभी तक हुआ है या नहीं हुआ है, और आपका अगर रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं तो अप्रूवल कब तक मिलेगा, ये सारा चीज़ आज आज इस वीडियो में आप लोग जानेंगे दोस्तों। तो अगर आपने इस चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और लाइक करना बिल्कुल मत भूलें दोस्तों। और अगर आपने सब्सक्राइब कर लिया है तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। तो चलिए सीधा हम चलते हैं अपने डीजी मेल पे, और डीजी मेल पे जाने के बाद दोस्तों तेरह नवंबर को एक न्यूज़ लेटर आया है। न्यूज़ लेटर में आपको बताया गया है कि कहाँ पे कितना सीएससी अप्रूवल हुआ है। तो आइए सबसे पहले हम इसको जान लेते हैं कि कहाँ पे कितना सारा सीएसपी अप्रूवल हुआ है, क्योंकि मैं जब ये पीएमजेडीवाई के ऊपर वीडियो बनाता हूं दोस्तों तो मेरे काफ़ी व्यूअर ऐसा बोलते हैं कि नहीं बिहार में लाइव नहीं हुआ है। तो आज उनको मैं प्रूव कर दूंगा यहाँ पे कि सर बिहार में लाइव हो चुका है और बहुत सारे सीएससी सीएससी को इसका अप्रूवल मिल चुका है। और मैंने भी रजिस्ट्रेशन का पहले वीडियो बनाया था, जो कि मैं दिखाया था कि मैंने रजिस्ट्रेशन किया है, जो कि आप देख सकते हैं कि मैंने registration successful service service ID इतना, dear V L E you are now registration for base portal, your application under approval, you can log in base portal upon success approval, please try log in after some time. तो दोस्तों ये मेरा करीब करीब आज एक हफ्ता से एक हफ्ता दस दिन होने वाला है, तो यहाँ पे मेरे को अभी तक अप्रूवल नहीं मिला है। तो मैंने अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से भी इसके लिए बात किया है, तो मैं उसको भी बताऊंगा कि क्या इस, इस इसका अप्रूवल कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले दोस्तों हम आपको प्रूव कर देते हैं कि सीएससी कहाँ कहाँ लाइव हुआ है और कितना सीएससी को अभी तक अप्रूवल मिल चुका है। तो <clears throat> देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे जो न्यूज़ लेटर आया है, न्यूज़ लेटर में आपको यहाँ पे दिया हुआ है Ayushman Bharat golden card distributor before. तो यहाँ पे मोर पे क्लिक करेंगे। मोर पे क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे इंग्लिश में आ जाता है। अगर आप इंग्लिश नहीं जानते हैं तो हिंदी में पढ़ने के लिए इधर क्लिक करें, ऑप्शन दिया हुआ रहता है, तो आप यहाँ पे हिंदी में कर लें। तो देखिए दोस्तों, सीएससी द्वारा आयुष्मान भारत के तहत दो लाख से अधिक लाभार्थी को पंजीकरण हो चुका है और यह ayushman bharat yojana के शुरुआत ग्यारह राज्य में मान्यता प्राप्त सीएससी के लिए की गई है। तो ग्यारह राज्य में जो लाइव हुआ है दोस्तों, और यहाँ पे अब तक इस योजना के अंतर्गत के लिए इकतीस सौ दस सीएससी सक्रिय हैं, यानी इकतीस सौ दस जो सीएससी है वो इसके लिए सक्रिय हो चुका है, अप्रूवल मिल चुका है उनको। और इन दौरान सीएससी ने दो लाख से ज़्यादा लाभार्थी को पंजीकरण किया है।
तो यहाँ पे दो लाख पंजीकरण हो चुका है दोस्तों और पैंतीस पैंतीस हजार गोल्डन कार्ड जारी कर दिया गया है। तो एक बहुत बड़ा अपडेट है दोस्तों। और अगर मैं अभी फिर से आपको एक बार बता दूं, आपने अभी तक अगर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप रजिस्ट्रेशन कर लें। रजिस्ट्रेशन करने के लिए लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप सीधा लिंक पे जाकर वहां पे ओपन करें। और एक छोटा सा फॉर्म आता है दोस्तों, मैंने पहले भी वीडियो बना चुका है, तो आप वो वीडियो को देख के अपना रजिस्ट्रेशन कर ले ताकि जल्द से जल्द आपको भी अप्रूवल मिल जाए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे सीएससी के गोल्डन कार्ड के लिए प्रारंभिक शीघ्र शीघ्र अनुमोदन के सुविधा के लिए प्रत्येक लाभार्थी को अपडेट किए गए दस्तावेजों को गुणवत्ता के सुधार करने की आवश्यकता है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो है ग्यारह राज्य आपको शो करेगा, सीरियल नंबर आप देख सकते हैं यहाँ पे ग्यारह दिया हुआ है। और state Jharkhand, MP, Gujarat, UP, Bihar, Jammu and Kashmir, Uttarakhand, Manipur, Mizoram और नागालैंड और एचपी। एचपी का तो मैं फुल फॉर्म नहीं जानता हूं दोस्तों, इसलिए मैं नहीं बताऊंगा आपको कि एचपी क्या है। तो देखिए दोस्तों, आईडी रजिस्ट्रेशन यानी सत्रह सौ सात हजार ग्यारह सौ दो झारखंड में इतना सात हजार एक सौ बारह सीएससी अपने रजिस्ट्रेशन किए हैं। और उनका जो आईडी है दोस्तों वो अभी झारखंड में एक हजार एक सौ उनासी जो सीएससी आईडी है वो अप्रूव्ड हो चुका है दोस्तों। और सबसे इंपॉर्टेंट हम बात कर लेते हैं कि जब बिहार में हम डाले थे कि बिहार में रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो काफ़ी सारे हमारे व्यूअर बोले थे कि नहीं बिहार में नहीं लाइव हुआ है। तो दोस्तों उनके लिए मैं बता दूं, बिहार में जो दस हज़ार तीन सौ पचास सीएससी ने अपने रजिस्ट्रेशन डाला है, जिसमें दो सौ दो का अप्रूवल भी हो चुका है दोस्तों। जो आप यहाँ पे साफ देख लीजिए, बिहार में दस हज़ार तीन सौ पचास अभ्यर्थी ने सॉरी तीन सौ पचास सीएससी सेंटर वाले ने अपना रजिस्ट्रेशन कर दिया है। तो हो सकता है दस हज़ार तीन सौ पचास में मेरा भी नाम हो दोस्तों, उसमें से दो सौ दो जो है अप्रूवल मिल चुका है। और golden card golden card generate ये जो दो सौ दो सीएससी को अप्रूवल मिल चुका है वो आठ सौ सत्रह गोल्डन कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, उनको एक सौ चालीस को अप्रूवल मिल चुका है, यानी एक सौ चालीस गोल्डन कार्ड वो बना चुके हैं। और वहीं पे हम दूसरे नंबर पे बात कर लेते हैं दोस्तों, जो यूपी का है। यूपी में उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ, उन्नीस हजार सोलह, उन्नीस हजार सोलह C S P, C S C ने अपना रजिस्ट्रेशन किया था, उनको एक सौ निन्यानवे, यानी हमारा सबसे अभी यूपी से आगे हम हैं, यूपी में हमारे एक सौ निन्यानवे मिला है अप्रूवल, लेकिन वहीं बिहार में दो सौ दो का अप्रूवल मिल चुका है। लेकिन दोस्तों अगर यहाँ पे बात करें तो यूपी में जाके पंद्रह सौ सॉरी पाँच हजार पाँच सौ छिहत्तर गोल्डन कार्ड के लिए रजिस्ट्रेशन किया गया है।
तो आप अपना न्यूज़ लेटर जो है दोस्तों वो वहाँ पे आप देख लें कि कहाँ पे कितना सीएससी रजिस्टर हुआ है और कितना को अप्रूवल मिल चुका है। और दोस्तों हम यहाँ पे आते हैं अपना रजिस्ट्रेशन के ऊपर। तो रजिस्ट्रेशन के ऊपर दोस्तों आप नॉर्मली गूगल में टाइप करेंगे, मैं आपको लॉगिन करके दिखा देता हूँ फिर से। दोस्तों आप गूगल में टाइप करेंगे P M Z A Y, तो देखिए हम यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। और लॉगिन करने के बाद P P M J P M J A Y dot C S C cloud. देखिए दोस्तों P M J A Y C S C cloud, जब यहाँ पे हम जाएंगे आयुष्मान भारत गोल्डन कार्ड बनाने के लिए इस सी एस सी पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे इस तरह का आएगा। यहाँ पे आपको एडवांटेज में जाना है। एडवांसेज में जाने के बाद process to continue to C S C dot gov gov dot in, आप यहाँ पे जाएंगे तो आपसे यूजर आईडी और पासवर्ड मांगा जाएगा, जो कि आप अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल दें। तो चलिए हम यहाँ पे अपना यूजर आईडी पासवर्ड डाल देते हैं। और मैंने यहाँ पे अपना यूजर आईडी और पासवर्ड डाल दिया है। और देखिए दोस्तों जब डालें हम अपना यूजर आईडी पासवर्ड तो यहाँ पे इस तरह का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल सर्विस आईडी ये आ रहा है। तो आप जब रजिस्टर नहीं रहेंगे तो दोस्तों आपको यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आएगा। आपको सीएससी फॉर्म भरने के लिए बोला जाएगा। सीएससी फॉर्म में आप अपना address, mobile number, email ID इस तरह से जो मांगा जाए उसको आप डाल दें और आप रजिस्टर्ड हो जाएंगे। और दोस्तों रजिस्टर करने के बाद आपको कुछ नहीं करना है, आपको वेट करना है जब तक कि आपको अप्रूवल ना मिल जाए। दोस्तों कहीं कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मैं अभी सीएससी डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से बात किया हूं तो उन्होंने साफ मेरे को बताया कि हम कुछ नहीं कर सकते, आपको वेट करना होगा। जैसे दोस्तों जब दो हज़ार ये पंद्रह सो, सत, सोलह या सत्रह में जब O M T I D से जब सी एस सी I D जो सोलह डिजिट का आने वाला था तो उस समय भी सिर्फ हम कुछ नहीं कर सकते थे, सिर्फ वेट ही कर सकते थे और वेट करने का आज हमें फल मिल चुका है। तो इसी प्रकार दोस्तों ये सीएससी में आपको वेट ही करना है और कुछ नहीं करना है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही था। हमारा वीडियो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा तो लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलें। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।